Hello everyone, this is Gagan Sharma और मैं आपके साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज शेयर करना चाहता हूं। बहुत सारे स्टूडेंट्स लगातार पूछ रहे थे, इवन इलेवन ट्वेल्थ के अभी हमारे commerce के जो लाइव लेक्चर्स होते हैं यूट्यूब पे, उस पर भी स्टूडेंट्स का कहना है सर एग्जाम्स ही नहीं होंगे तो पढ़ने का फायदा क्या, या पढ़ना क्यों है, थर्ड वेव आ जाएगी, एग्जाम्स ही नहीं हो पाएंगे। तो cbse ने एक लेटेस्ट सर्कुलर दिया है जो कि आज का है, फिफ्थ जुलाई का। उसमें क्लियर कर दिया है कि अगर एग्जाम्स होंगे तो क्या होगा, नहीं होंगे तो क्या होगा, कैसे वो फर्दर प्रोसीड करेंगे, तो गाइडेंस नोट दे दिया है। उनका कहना है कि लास्ट ईयर जो एग्जाम्स नहीं हो पाए और due to lack of information बच्चों को पता ही नहीं था कैसे प्रिपेयर करना, क्या सब कुछ, क्योंकि अचानक हुआ था, ऑल ऑफ सडन था वो, तो प्लान नहीं कर पाए थे। इसलिए इस बार टेंथ और ट्वेल्थ के लिए अगर ऐसा कुछ होता है कि फ्यूचर में कोई एग्जाम्स नहीं हो पाती है, ऐसा कुछ सिनेरियो होता है, तो हम क्या फॉलो करेंगे। स्पेशल स्कीम लेके आए हैं कि सर इस बार ना सेशन को जो है दो टर्म में डिवाइड किया जाएगा। सेशन को दो टर्म में डिवाइड किया जाएगा फिफ्टी परसेंट सिलेबस के साथ, और दोनों टर्म के एंड में एग्जाम्स होंगे। क्या सिलेबस भी रिड्यूस होगा? यस, लास्ट ईयर जैसे उन्होंने रिड्यूस किया था सिलेबस थर्टी परसेंट रिड्यूस कर दिया था, रैशनलाइज इस बार भी हो सकता है। इंटरनल असेसमेंट और प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट के मार्क्स को लेके उसको ज्यादा क्रेडिबल बनाने की कोशिश की जाएगी, यानी कि घर पे बैठ के कुछ भी मार्क्स दे दिए वैसा नहीं चलेगा, ज्यादा अच्छे से लेने की कोशिश की जाएगी। टेंथ और नाइन्थ का असेसमेंट जो है थ्री पीरियडिक टेस्ट होंगे, student enrichment, practical work, speaking, listening activities और प्रोजेक्ट, ये होगा पूरे साल के दौरान। 11th और 12th के लिए इंटरनल असेसमेंट होगा जिसमें कि यूनिट टेस्ट होंगे, प्रैक्टिकल्स होंगे, प्रोजेक्ट होंगे। ये ज्यादा क्रेडिबल तरीके से होंगे, यानी वैलिडिटी इसकी बढ़ाने की कोशिश की जाएगी। और इसके बेसिस पे स्टूडेंट का एक प्रोफाइल क्रिएट किया जाएगा डिजिटल फॉर्मेट में, जो कि पोर्टल प्रोवाइड करेगा cbse. उसमें आपका एक प्रोफाइल बनाई जाएगी, उस प्रोफाइल में आपके मार्क्स, आपकी परफॉर्मेंस का डेटा दे दिया जाएगा बाय फैकल्टीज, और उनको गाइड, गाइड किया जाएगा कि इसको कैसे फर्दर लेके आना है, इसका फर्दर नोटिफिकेशन आएगा कि असेसमेंट कैसे करना है। ठीक है, टर्म के बारे में समझ लेते हैं, दो टर्म में कैसा कैसा होने वाला है। टर्म वन का जो एग्जामिनेशन वो होगा नवंबर से दिसंबर, जो फिफ्टी परसेंट फर्स्ट पार्ट है सिलेबस का वो नवंबर दिसंबर में कवर किया जाएगा उसका एग्जाम। उसके लिए आपको चार से आठ हफ्ते मिलेंगे, फोर टू एट वीक्स मिलेंगे स्कूल्स को ये कंडक्ट कराने के लिए। क्या ऑनलाइन होगा? अगर ऑफलाइन पॉसिबल नहीं हुआ तो ऑनलाइन होगा, अदरवाइज स्कूल में और सेंटर्स में जाके होगा ये एग्जाम। नाइंटी मिनट्स का होगा और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा ये। ठीक है, आपको O M, O M R sheets पे इसके आंसर्स देने होंगे और ये एक्सटर्नल एग्जामिनर्स के अंडर आपको सुपरविजन के अंडर होगा। टर्म टू में चूंकि अगेन एमसीक्यूज नहीं ले सकते नाइंटी मिनट्स का, तो क्या करेंगे, टू आवर का ड्यूरेशन देंगे। इसमें सब्जेक्ट के जो है case based, situation based, open ended, short answer, long answer, सब तरह का एग्जाम होगा जिस तरह के अभी हम देते आए हैं। उसमें लॉन्ग आंसर्स भी देते हैं तो वो भी कवर किए जाएंगे टू आवर के ड्यूरेशन में। ये कब होगा? मार्च टू अप्रैल।
ठीक है, और इसका वेटेज फाइनल आपके एग्जाम में कंसीडर किया जाएगा। अब अगर ये एग्जाम्स नहीं होते हैं या एक होता है दूसरा नहीं होता है, उस केस में कैसे मार्किंग होगी वो उस पर भी गाइडेंस आया हुआ है। अगर दोनों ही स्कूल में और सेंटर में जाके हो जाते हैं ये टेस्ट, यानी कि दोनों टर्म के एग्जामिनेशन स्कूल में ही हो जाते हैं, तो दोनों को इक्वल वेटेज दिया जाएगा आपके फाइनल मार्किंग में, मार्किंग में इक्वल वेटेज होगा। अगर ऐसा होता है कि फर्स्ट टर्म जो है नवंबर दिसंबर वाला है वो स्कूल में जाके नहीं हो पाता है, सिर्फ सेकंड टर्म हो पाता है, तो सेकंड टर्म का वेटेज इंक्रीज कर दिया जाएगा आपके रिजल्ट्स में। अगर उल्टा हुआ कि जो सेकंड टर्म है मार्च और अप्रैल का ये नहीं हो पाया स्कूल, स्कूल्स में और सेंटर्स में जाके, तो आपका फर्स्ट टर्म जो ऑफलाइन हुआ है, यानी कि स्कूल्स में और सेंटर्स में जाके जो फर्स्ट टर्म हुआ है उसका वेटेज मार्क्स में इंक्रीज कर दिया जाएगा। अगर फोर्थ सीन यानी कि दोनों ही स्कूल या सेंटर्स में जाके नहीं हुए, होम बेस्ड हुए या ऑनलाइन हुए, उस केस में आपकी मार्किंग स्कीम ऐसे रहेगी कि आपका जो असेसमेंट है वो आपका टर्म वन टर्म टू सबका वेटेज देख लिया जाएगा और आपको उस बेसिस पर मार्किंग की जाएगी, टेंथ के लिए भी ट्वेल्थ के लिए भी। ठीक है, आई थिंक ये यहाँ पे क्लियर है, इतना ही एक्सप्लेनेशन आया है अभी। और जो लोग समझ रहे थे कि पढ़ना नहीं है तो आप स्टार्ट कर दो, आप अपनी ये जो मिसकंसेप्शन है इसको दूर करो और जल्दी से पढ़ना स्टार्ट करो। ये सर्कुलर है, मैंने आपको बता दिया है। अभी जो सिलेबस रिड्यूस होगा लास्ट ईयर की तरह सेम होगा या कुछ उसमें मॉडिफिकेशन आएगा, इसका नोटिफिकेशन आना बाकी है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज थी जो मैंने आपको आपके साथ शेयर करनी थी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.